नमस्कार दोस्तों, मैं हूं chef lama, स्वागत है chef lama चैनल पे। आज आपके लिए एक सिग्नेचर पांडाना चिकन का रेसिपी लेके आया हूं। ये थाई डिश है, बड़ा ही पॉपुलर है थाईलैंड में ये पांडाना चिकन। तो इसको बनाने के लिए प्रोसेस कैसा है, किस तरह से इसको रैप करता है, सारा प्रोसेस प्रैक्टिकली मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूँ, वो भी हिंदी में। तो दोस्तों मैंने इसको गूगल पे, यूट्यूब पे, इंस्टा पे, सारी जगह इसको सर्च करके देखा तो ये पांडाना चिकन का रेसिपी हिंदी में कहीं नहीं है। जो रेसिपी है सब थाई में है, चाइनीज़ में है, इंग्लिश पे, ठीक है। हिंदी में कहीं भी नहीं है, हिंदी से कोई भी इसका रेसिपी नहीं बताया है। तो मैं आज आपको हिंदी में इसका रेसिपी आपको बताऊंगा, तो इसका फ़ायदा उठाइए आप। सारा प्रोसेस बताऊंगा, इसको रैप कैसे करता है, इसका मैरिनेशन कैसे करता है, इसका प्रोसेस क्या क्या है, सारा चीज़ आपको बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए। ये रहा मेरा Ingredients, चिकन लेग है, इसमें हमने सॉल्ट लिया है, oyster sauce, aromat powder, cooking wine, Thai chilli paste, pandan leaf लिया है। तो इसको किस तरह से प्रोसेस करता है, तो चलिए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम पांडाना लीफ को छोटा छोटा काटते हैं, ठीक है दोस्तों। पांडाना लीफ को छोटा छोटा काटते हैं, इसका पेस्ट बनाएंगे, ठीक है। एक मिक्सी में डालते हैं, छोटा छोटा पेस्ट कर तो काट के पांडाना लीफ को मिक्सी में डाल देते हैं और एक हरा मिर्चा भी डाल देते हैं इस पर। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको फाइन पेस्ट करते हैं, ठीक है दोस्तों। बनी रहना अंत तक, रेसिपी बहुत अच्छा है पर इंटरेस्टिंग है। और हम चिकन लेग लिया है जो विथ स्किन, इस पर हम आर्मर पाउडर ऐड कर देते हैं, इसको मैरिनेशन करेंगे आर्मर पाउडर और आपका cooking wine और आपका थोड़ा सॉल्ट, स्वाद अनुसार डालिए नमक। और ये थाई चिली पेस्ट है, ठीक है दोस्तों, ये स्पाइसी नहीं होता है, थोड़ा स्वीट रहता है। और ये रहा oyster sauce. और हम एंड में डालेंगे जो पांडाना लीफ का जो पेस्ट है, ये हम ऐड करेंगे इस पर, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस पर ऐड करेंगे। तो अच्छी तरह से हम इसको मिलाएंगे, ठीक है दोस्तों, इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। और दोस्तों याद करना, इसको मिला के आपको ये जो मैरिनेशन करके इसको पाँच घंटे तक चिलर में रख देना, ठीक है, ताकि ये जो चिकन है ना, ये जो जितना भी मसाला है सब मसाला को हबजब करे, तभी फ्लेवर आएगा, ठीक है दोस्तों। मैं आपको दिखाने के लिए इसे डायरेक्टली कर रहा हूँ, लेकिन आप जो बनाएंगे ना इसको, तो पाँच घंटे तक, पाँच, चार से पाँच घंटे तक आप इसको चिलर में रखिए, अच्छा से मैरिनेशन करके रख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में रैप करना, ठीक है दोस्तों। तो आपको मैं दिखाने के लिए कर रहा हूँ, तो सीधा सीधे चलिए हम रैप करते हैं इसको। रैपिंग बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है। रैपिंग बहुत लोग को नहीं आता है, एक ही बार में नहीं सकता है करना, ठीक है। तो मैं आपको धीरे से दिखा दिखा रहा हूँ। तो चलिए रैपिंग करते हैं इसको, किस तरह से रैपिंग करता है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आपको मैं स्लोली दिखाऊंगा, ठीक है, रैप कैसे करता है। तो इसको चिलर में रखना दोस्तों, मैंने बोला आपको पाँच से चार घंटे तक इसको चिलर में रखना, तभी करना, तो टेस्ट आएगा। तो पांडाना लीफ थोड़ा बड़ा साइज़ का लेना, ठीक है, ज़्यादा छोटा मत लेना। ये देखिए ये साइज़ का होना चाहिए। तो इसके बाद में देखिए इस तरह से मोड़ना है इसको, इस तरह से मोड़ना, ऐसा कप बनाना, ठीक है दोस्तों। और चिकन इस पर अप्लाई करना ऊपर से। चिकन का साइज लगभग 40 से 50 ग्राम का काटना तो सही रहेगा, ज़्यादा छोटा मत करना, ठीक है। 60 तक भी चलेगा, 50 तो 60 चलेगा, ठीक है, ग्राम चिकन का। तो इस तरह से कप में डाल देना, ठीक है। तो ये ही बड़ा, इसीलिए ये करने के लिए बहुत दिक्कत होता है, इसीलिए मेरे को लग रहा है कि अभी तक कोई लंच नहीं किया है मीनू इसको, ठीक है, हिंदी में। तो ये बड़ा टफ है, तो ये एक ही बार में आप भी नहीं कर सकते, ठीक है। आपको भी प्रैक्टिस करना है, इसके लिए प्रैक्टिस करना है, विदाउट प्रैक्टिस नॉट पॉसिबल, ठीक है। प्रैक्टिस करना है। इस तरह से खींचना और इस तरह से रोटेट मारना दूसरा हाथ से इस तरह से, तो ऑटोमेटिकली टाइट हो जाएगा। ये करने का मतलब क्या पता है, ये जो चिकन का जो पीस है ना, ये लिप का बाहर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हम बाद में इसको फ्राई करेंगे ना, फ्राई करेंगे ना तो चिकन का लेग, चिकन का जो पीस है बाहर रहेगा ना, तो फ्राई करने के टाइम में वो जल जाएगा। इसलिए अच्छी तरह से रैप करना। ये प्रोसेस सीधा सीधे बोल दूँ कि ये टाई जो बांधते हैं ना हम लोग स्कूल में जो पढ़ते हैं हम लोग, उस टाइम में टाई बांधते थे ना, सेम प्रोसेस है, उसी टाई बांधने का प्रोसेस है। लेकिन फर्स्ट टाइम में करने में थोड़ा दिक्कत होता है, एक दो बार करिए आपका हाथ सेट हो जाएगा, ठीक है। देखिए और एक बार करता हूँ, इस तरह से मोड़िए, इसको कप बनाइए, सेट कीजिएगा और उसको ऊपर में चिकन डाल दीजिएगा। देखिए ऐसा कप बनाइए, चिकन का जो साइज है उसी हिसाब से कप बनाइए और उसको बाद में चिकन डाल दीजिए इस तरह से। और जो ये जो फोल्डिंग है ना, ये जो है इस तरह से आराम से लाइए इधर से, ठीक है, इससे घुमाइए। तो फिर यहाँ से इसी जो गैप है अंदर डाल दीजिए गैप में इस तरह से, और दूसरा वाला फिंगर से उसे खींचिए आराम से, उसी को वही खींचना पड़ेगा, वो खींचेगा तो टाइट हो जाएगा, उसी को खींचना है ऐसा, ठीक है, वो पूंछ को खींचना है इस तरह से, अगर घुमाते रहिए ऑटोमेटिकली टाइट हो जाएगा वो। बड़ा सिंपल है, प्रैक्टिस करना पड़ेगा एक दो बार तभी हो जाएगा, डायरेक्टली नहीं होगा, ठीक है। आप प्रैक्टिस करना, ये वीडियो देख के प्रैक्टिस करना, तो सिंपल सा है, प्रैक्टिस बिना कुछ नहीं होता है। तो इस तरह से मैंने Pandan Chicken बनाया है, पाँच छः बनाया है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको फ्राई करता हूँ। दोस्तों इसको जो फ्राई भी करके सर्व करता है, इसको ग्रिल भी करके सर्व करता है और इसको स्टीम भी करके सर्व करता है, ठीक है, तीनों तरीके से सर्व करता है, लेकिन मैं आपको फ्राई करके सर्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए फ्राई करते हैं, किस तरह से फ्राई करते हैं इसको। फ्राई करने में लगभग इसको चार से तीन से चार, चार से पाँच मिनट लगेगा। वन एटी टेम्परेचर में रखिए, तेल रखिए और इस पर डाल दीजिएगा Pandan Chicken इस तरह से। ये Pandan Chicken का जो फ्राई कैसे पता चलेगा आपको बोलने से ना, ये जो अभी ग्रीन है ना लीफ, जैसे ये सब सूख के ड्राई हो जाएगा ना तो चिकन भी कुक हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। तो अगर आपको डाउट लगेगा तो एक पीस निकाल के काट के देखिए, हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से फ्राई करना, स्लो फायर में, ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करने का, आराम से करना।
बड़ा ही फैंटेस्टिक रेसिपी है दोस्तों, मैंने आपके लिए ये वीडियो रेसिपी लेके आया। तो कैसे लगा, अच्छा लगा तो लाइक करना दोस्तों, शेयर करना दोस्तों के साथ में, कमेंट जरूर करना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन को दबा के रखना, ताकि मैं इसी तरह से जो टॉपिक का जो नया नया डिश, जो फेमस डिश मैं आपका अपना वीडियो पे अपने यूट्यूब चैनल पे डालता हूँ तो आपको तुरंत मिले दोस्तों। और लाइक करने में कंजूसी मत करना, लाइक और कमेंट करने में कंजूसी मत करना। आपका लाइक हम लोग को मोटिवेशन देता है कुछ नया करने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करना, क्योंकि वो दोस्त भी सीखे बनाने क्या, ठीक है। इस तरह से ड्राई हो जाता है, देखिए सब सूख गया ना, तो ग्रीन था ऐसे सूख गया, तो चिकन परफेक्टली कुक हो गया, ठीक है। ऑटोमेटिकली मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। इस तरह से ड्राई हो जाएगा तो चिकन ऑटोमेटिक कुक हो जाएगा। निकालिए इसको, मैं सर्व करता हूँ नीचे। और जो ग्लास ग्लास नूडल्स होता है ना, ग्लास नूडल्स थोड़ा फ्राई करना, आपको पता है ग्लास नूडल्स जो बीन कट नूडल्स होता है ना, उसको फ्राई करना और उसको ऊपर में जो पांडाना चिकन फ्राई किया हुआ इस तरह से रख देना, अच्छा लगता है देखने में भी, ठीक है। इसका सर्व करने का तरीका यही है। कोई कोई नीचे बनाना नहीं डाल के देता है, लेकिन उससे बेटर ये होता है, ठीक है, थोड़ा स्टैंडर्ड लगता है। और जो मैंने इस पर सॉस बनाया, ये सॉस क्या है बोलिए तो सोया हनी सिसमी, कुछ भी नहीं है, सोया डालना, हनी डालना और सिसमी सीड डाल देना, ऊपर से मिला देना और डाल देना, बस यही है इसका tip. Pandan chicken with soya sesame dip, बड़ा ही ज़बरदस्त है दोस्तों। इस तरह से मैंने आपको पांडाना चिकन का रेसिपी बताया। फर्स्ट टाइम हिंदी में, इंडिया में मैंने ये पांडाना चिकन बनाया। तो आपको क्या करना है, इसको शेयर करना है, हम लोग का जो हिंदी लोग, हम लोग इंडिया में जितने भी लोग हैं उसको पास पहुंचाना है, उसको भी सिखाना है, वो भी सीखेगा। तो लाइक जरूर करना, लाइक करने में कंजूसी मत करना। तो मिलते हैं अगले नए टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद।